क्या हाल है दोस्तों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel studyforcivilservices पे आज आपके समक्ष क्या चीज आ चुकी है यूपीएससी का जो है 2020 में जिन लोगों ने प्रीलिम्स को पार किया है और अब मेंस लिखने जा रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, सबसे पहले तो आप लोग के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ हैं। और यहाँ पे अब आपका टारगेट डेट भी आ चुकी है, शेड्यूल आ गया है मेंस का, ठीक। 8 जनवरी से डेट जो है 2021 की दे रखी थी ऑलरेडी, बट किस दिन कौन सा पेपर होगा ये यहाँ पे बता दिया गया है, ठीक। तो यहाँ पे आप एक चीज समझ लो पहले तो कि पहला सेशन जो होता है फोरनून सेशन 9 से 12, 2 घंटे का बीच में गैप होता है, 1 घंटे ही मानो, ठीक। और 2 से 5 बजे तक आपका आफ्टरनून सेशन होता है। 8 जनवरी को पेपर होगा एसए का, ठीक। जीएस फोर में भी तैयारी अच्छे से कर लो आप लोग, ठीक। बाकी GS one, GS three, GS four तो है ही, लेकिन फिलोसफ-, फिलोसॉफिकल पूछ रहा है एसए, तो आपको पूरा मेटाफोरिकल मीनिंग पता होना चाहिए एसए का जो भी टॉपिक है। अच्छे से एसए की स्ट्रक्चर ये सब मालूम कर लीजिएगा, ठीक। आपका जो 9 जनवरी को सैटरडे जो है उस दिन आपका जीएस का पहला पेपर होगा, जिसमें कि आपका इंडियन सोसाइटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी ये सब आते हैं, ठीक। आपका जो है मॉडर्न हिस्ट्री का है, इसमें वर्ल्ड हिस्ट्री भी इसमें आती है। तो ये स्टैटिक पोर्शन है, इसमें नंबर लाने के ज्यादा चांसेस बहुत अच्छे होते हैं, ठीक है ना। सोसाइटी वाले में थोड़ा सा current affair से और फैक्ट्स थोड़ा सा जो है वीमन कितने, उस पे एनसीआरबी में क्या डेटा चल रहा है, ये सब जोड़ के आपको लिखना चाहिए। साथ ही साथ जो आपका जीएस पेपर 3 जो है आपका, वैसे जीएस 2 पेपर जो है जिसमें कि आपका पॉलिटी, गवर्नेंस, आईआर, ठीक है ना, बेसिक बेसिक जो है इनके से आता है। ये एक बड़ा current affair ओरिएंटेड है। जो भी इश्यूज चल रहे हैं पॉलिटी में, गवर्नेंस में, अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई, पक्का क्वेश्चन आएगा इससे रिलेटेड, देख लेना आप लोग, ठीक है। ये तरीके से जो है जो हमारे मेंस में जो लोग सिलेक्ट हो गए उनके लिए मैं जो है current affair से संबंधित एक लिस्ट दे दूँगा मोस्ट इंपॉर्टेंट की, तो उसको तैयार कर लेना। सब कुछ आप तैयार नहीं कर सकते हो, लेकिन कम से कम मैं कहता हूं कि 150 current affair के टॉपिक अच्छे तैयार कर लेना। जनरल स्टडीज पेपर 4 का भी बताता हूं, चलिए। और 10 तारीख को जो संडे है आपका जीएस थ्री, ठीक, थोड़ा सा आप कर लेते हैं। जीएस थ्री पेपर पूरा current affair ओरिएंटेड है। इसमें क्या आता है, economy, agriculture, land reforms, environment, science and tech, security, defence हो गया आपका, ठीक है। और आपका और क्या है इसमें, एनवायरमेंट वाली चीजें हो गई, ठीक, सिक्योरिटी, डिफेंस, ये सारा कुछ मिला के जो है जीएस पेपर 3 बनता है। बहुत ही ज्यादा स्कोरिंग है। अब जैसे इकोनॉमी है तो उसमें आपको फ्लो चार्ट बनाना चाहिए कि भाई आप लोग, अ, मॉनेटरी पॉलिसी आई, आपने जो है पैसे डाले, आरबीआई ने दिए, लिक्विडिटी बढ़ाई, उससे लोगों को के पास पैसे आए, डिमांड बढ़ी, ऐसे फ्लो चार्ट बनाना चाहिए आप लोगों को इकोनॉमी, इकोनॉमी वाले पेपर में। एग्रीकल्चर जिसमें फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज हैं, ये सब हैं, इनको अच्छे से इसमें फैक्ट्स थोड़े से तैयार कर लेना एग्जाम्पल के साथ में, ठीक। इसके बाद आपका एनवायरनमेंट, ये सब तो आपको पता ही होगा अच्छे से, इंडिया के क्या टारगेट्स हैं, डायरेक्टली टारगेट्स भी पूछे हैं पीछे। साइंस एंड टेक्नोलॉजी में ए आई, और ये सब एप्लीकेशन बेस्ड वाली जो चीज़ें हैं उनको अच्छे से तैयार करना, न्यूक्लियर वाले से, ठीक। और आपका जो है डिफेंस से रिलेटेड जो है, जो कई सारे एस फोर हंड्रेड। अच्छा, एक चीज़ देखी गई है कि आपका कभी-कभी ऐसा लगता है जी एस थ्री का क्वेश्चन में जो सिलेबस है उसका क्वेश्चन जो है जी एस वन पेपर में पूछ लिया जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल एक हार्ड कोर और बिल्कुल जो है साइलो में रहता है पूरा सिलेबस। यहाँ पे पेपर हो सकता है कि थ्री वाला फर्स्ट में पूछ ले, फर्स्ट वाला आपको लगे थ्री में पूछ ले, तो ऐसा रहा है पहले भी और अभी भी होगा। जी एस फोर पेपर क्या है, आपको सिलेबस का एक एक वर्ड ढंग से आना चाहिए। एथिक्स एंड गवर्नेंस जो है ए आर सी टू की जो है फाइल, वो आपको अच्छे से पढ़ी होनी चाहिए। हर जो सिलेबस में हर जो वर्ड है उस पर आपको, जैसे कॉर्पोरेट गवर्नेंस है, अभी यूपीएल वाला केस हुआ है, यूपीएल एक कंपनी उसके शेयर्स, उसमें विसल ब्लोअर ने आके बताया कि इनके जो प्रमोटर्स हैं वही लोग अपना खरीद के और फिर उसकी कंपनी के शेयर बढ़ा रहे हैं उसका प्राइस। तो कॉर्पोरेट गवर्नेंस का एक एग्जाम्पल हो सकता है। इसी तरीके से सिलेबस में जो भी वर्ड दे रखे हैं सबका जो है अपना जो है उसका लिटरल मीनिंग आपको पता होना चाहिए और साथ ही साथ उस पर एग्जाम्पल्स आपके रेडी होने चाहिए। कोट्स वोट्स का भी आप लोग यूज कर सकते हैं, क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं। यूपीएससी में क्रिएटिविटी, कम शब्दों में ज्यादा बात, अच्छा प्रेजेंटेशन, ये बहुत जरूरी चीजें हैं। और जीएस फोर पेपर में खास तौर पे एग्जाम्पल्स, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स, ठीक है ना, ये नहीं थ्योरी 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 सब लिख लेंगे, जो एग्जाम्पल लिखेगा अच्छे से बताया, केस स्टडी में जस्टिफाई कर लेगा अपनी बात को वहीं, क्योंकि केस स्टडी में कोई भी परफेक्ट आंसर नहीं होता, सारे आंसर सही होते हैं। फिर इसके बाद जो है अब 10 तारीख को से लेके बीच में 11, 12, 13, 14, 15 आपको जो है छुट्टी मिलेगा, ब्रेक मिलेगी। और फिर 16 तारीख को आपका पहला जो भी आप लैंग्वेज चूज करते हैं, जो हिंदी भाषी लोग हैं वो लोग हिंदी का पहला पेपर उनका होगा पहले 9 से 12 में, और फिर 2 से 5 आपका जो है इंग्लिश का पेपर होगा सेकंड में। ये मैंडेटरी है। इसमें क्या है, क्या आपकी Strategy होनी चाहिए कि पेपर जो भी है पूरा पूरा अटेम्प्ट करके आओ, ठीक, आराम से क्लियर हो जाएगा। बट ध्यान रहे कई लोग इसमें भी लटक जाते हैं, तो इसको बहुत ज्यादा लाइटली मत लेना। और फिर उसके बाद जो है आपका एक ऑप्शनल पेपर है जिसके दो पेपर होते हैं, सत्रह तारीख को होगा और बहुत अच्छे से दीजिएगा। यहाँ पे आपकी स्पेशलाइजेशन उनको दिखानी होगी आपका, मतलब अगर आपका ज्योग्राफी है और जीएस पेपर वन आप दे रहे हो तो ये नहीं कि इसकी थ्योरी इसमें डालने लगो, ये जनरल स्टडीज का पेपर है और ज्योग्राफी का ऑप्शनल पेपर, तो कोई भी आपको सोशियोलॉजी का ऑप्शनल है तो उसमें स्पेशलाइजेशन यहाँ पे आपको दिखाने का पूरा वो रहेगा, जिसने अच्छे से फिंगर टिप्स पे चीजें होनी चाहिए, ठीक है। आपको जो है बेसिक बेसिक क्या मेंस के बारे में बता देता हूँ जीएस वाले अगर पेपर में, तो मेन चीज यही है कि आपका इंट्रो होता है, बॉडी होती है और आपका कंक्लूजन होता है, एक फ्लो होना चाहिए आंसर में आपके। और जहां पे भी डायग्राम, मैप, जैसे आईआर है, जीएस है, इसमें मैप तो जो बनानी बनाना है, डायग्राम बनाओ, presentation, hope and spoke diagram बना के दिखा सकते हो। जैसे कहीं कॉजेस पूछ रहा है, ठीक, कॉजेस बीच में लिखा उसके ऐसे करके आपने बता दिया, फ्लो चार्ट इकोनॉमी वाले में बनाओ, ये सारी चीजें आपके वैल्यू एनरिचमेंट रहती हैं answer writing में।
ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग इसको कर सकते हो। और इसी के साथ जो है 2021 का हमारा Paid Group चालू होने वाला है, 15 December से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक, आगे साल में आप लोग को पता है कि द-, 10 फरवरी को अगले साल 2021 का जो है आएगा नोटिफिकेशन, 2 मार्च तक रहेगा। और पेपर जो 2021 का प्रीलिम्स का होगा वो कब होगा आपका, 27 जून को होगा। ठीक, ऑल द वेरी बेस्ट है। कोई भी आप लोग को अगर हमारे साथ रोज जो है current affair आपका आप लोग को मिल रहा है, आप 6 बजे से ओनली current affair के चैनल पे आप लोग हमारे साथ स्टे ट्यून्ड रहें। Okay, all the very best है। जय हिंद, जय भारत। अगर आप लोग को ये करना है ज्वाइन तो आप लोग nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल कर सकते हैं। और दूसरा नंबर है आपका eight five eight five six four double eight zero five three zero. जय हिंद, जय भारत।